नमस्कार दोस्तों। दोस्तों मैंने अभी अभी a quiet place day one नाम की मूवी को फाइनली देखकर कंप्लीट किया है। मूवी आज hindi में अवेलेबल हो गई है, VOD पर, prime video कनाडा पर, रेंटल्स पे मूवी अवेलेबल हो चुकी है। एंड ये मूवी स्पिन ऑफ और प्रीक्वल दोनों ही है अ क्वाइट प्लेस मूवी की, जो 2018 में आई थी। उसका सेकंड पार्ट आया था 2021 में। एंड कुछ कैरेक्टर्स थे जो हमको 2021 वाली पार्ट टू मूवी में देखने को मिले थे, जो यहाँ पर भी देखने को मिलते हैं। एंड इस मूवी में जैसा कि टाइटल भी है डे वन, तो यहाँ पर शुरुआत देखने को मिलती है कि डे वन क्या था, कहाँ से किस तरीके से शुरुआत हुई ये तो उन्होंने नहीं बताया, लेकिन पहला दिन कैसा रहा था वो चीज़ें हमको इस मूवी में देखने को मिलती हैं। एंड उन्होंने ये नहीं बताया कि कहाँ से कैसे शुरुआत हुई थी, तो हो सकता है उसके लिए उन्होंने एक और कोई प्रीक्वल सोच रखा होगा, आई हैव नो आइडिया। लेकिन ये मूवी भाई ठीक ठाक मूवी थी टू बी ऑनेस्ट। एंड जो मज़ा आया था उन दोनों मूवीज में वो मज़ा यहाँ पर नहीं है, वो हॉरर यहाँ पर नहीं है। अ क्वाइट प्लेस पार्ट वन जो मूवी थी वहाँ पर जब हमको एक सीन था जब वो जॉन क्रेसिंस्की का जो कैरेक्टर था वो अपने बेटे के साथ कहीं बाहर जाता है उसको चीज़ें सिखाने के लिए, उस दौरान उसके घर पर क्या होता है पीछे से वो बहुत खतरनाक था। तो उस तरह के मूवमेंट इस मूवी में नहीं है कहीं पर भी। एक तो मैं ये कहूँ कि ये मूवी हॉरर नहीं बस इंटेंस थ्रिलर टाइप की कैटेगरी में आती है। हॉरर तो मुझे यहाँ पर कुछ भी लगा नहीं है, थ्रिल था बहुत अच्छा था जो यहाँ पर हमको देखने को मिलता है। एंड कहानी पर भी कुछ खास मैं बता नहीं पाऊंगा। सैम नाम की एक लड़की है जिस जो उसको कैंसर है, फिर न्यूयॉर्क सिटी में हमला हो जाता है। कैसे होता है मतलब आसमान से कुछ धमाके होते हैं पृथ्वी पर, तो उनसे उन सब की शुरुआत होती है और क्यों होते हैं कैसे होते हैं वो उन्होंने नहीं बताया है। तो अब देख लेना मूवी भाई। To be honest lengthy boring जैसी तो फील नहीं होती है, क्योंकि यहाँ पर जो क्रिएचर्स हैं वो लोगों को मार रहे हैं, तो हमेशा एक थ्रिल बना रहता है कि कब पता नहीं कहाँ से कैसे हमला हो जाए, तो वो तो बोर नहीं कर सकता, लेंदी भी फील नहीं होता, डेढ़ घंटे की मूवी की लेंथ है। लेकिन भाई एक वो वाला मोमेंट यार, मैं ये कहूँ कि मैंने पिछली दोनों मूवीज देखी हैं तो वहाँ पर जो मुझे देखने को मिला था वो यहाँ पर नहीं है। एंड एक चीज़ और बता दूँ, जिन लोगों ने वो मूवीज नहीं देखी वो भी चाहें तो इस मूवी को देख सकती देख सकते हैं, क्योंकि ये प्रीक्वल है और स्पिन ऑफ है, तो ये चीज़ें इस मूवी में हैं। बाकी तो भाई बोरिंग नहीं लगती है, स्लो पेसिंग फील नहीं होती है, जो मूवी है इजीली निकल जाती है, आपको कहीं ना कहीं एंगेज करके रखेगी, लेकिन वो वाला डर वो वाली बात यहाँ पर देखने को नहीं मिलती। एक दो मोमेंट थे बीच बीच में जहाँ पर मैं थोड़ा सा डिस्कनेक्टेड सा फील कर रहा था, एंड कुछ ही ऐसे मोमेंट्स थे जहाँ पर इंटेंस थ्रिल देखने को मिलता है जब जब वो क्रीचर्स स्क्रीन पर देखने को मिलते हैं, चाहे मूवी का मिडिल पार्ट हो, चाहे बीच में हो, या फिर क्लाइमैक्स में वो कुछ पल के लिए हो, जो भी हो, तो बस वही एक थ्रिल, एक वो वाला टेंशन देखने को मिलता है कि पता नहीं कब क्या हो जाए। लेकिन जब मूवी इन दो कैरेक्टर्स पर फोकस करती है जहाँ पर क्रीचर्स दिखाई नहीं पड़ते हैं, एलियंस दिखाई नहीं पड़ते हैं, वहाँ पर तो भाई कुछ भी उतना खास नहीं था। तो ये एंड एक सीन था मूवी में। पिछली दोनों मूवीज में हमको क्या देखने को मिला कि लोग सीख चुके हैं कि उनको शांत रहना है हमेशा ही, एंड क्योंकि ये शुरुआत है, स्टार्ट है, तो यहाँ पर एक मोमेंट था जब वो लोग शहर खाली कर रहे थे, एक झुंड बनाकर चल रहे थे इकट्ठे होकर शहर खाली करने के लिए, तो वहाँ पर एक हमला होता है। अब क्योंकि लोग इकट्ठे जा रहे हैं तो कोई सामान भी लेकर जा रहा है, पैदल चल रहा है, तो उसकी वजह से आवाज़ें होती हैं एंड एक हमला होता है वहाँ पर, एंड वहाँ पर लोग गला फाड़ कर चिल्लाते हैं। तो वो था कुछ, हाँ कुछ एक दो मोमेंट हैं इस मूवी में जो बाकी कुछ अच्छे मैं कह सकता हूँ, लेकिन ओवरऑल ये एक वन टाइम वॉच मूवी है जिसकी जो राइटिंग है वो उतनी अच्छी नहीं है, मतलब थोड़ी और अच्छी हो सकती थी, कहानी जो है वो और थोड़ी अच्छी हो सकती थी। जैसा कि मैंने कह दिया, उन्होंने केवल डे वन दिखाया है कि पहले दिन की शुरुआत क्या थी, लेकिन क्यों शुरू हुआ, कैसे शुरू हुआ, हो सकता है कि उन्होंने कुछ बाकी रखा हो, लेकिन यहाँ पर देखने को नहीं मिला है, और हो सकता है उसकी कोई शायद ज़रूरत भी ना हो कि कहाँ से क्यों शुरू हुआ। तो ये सारी चीज़ें हैं इस मूवी में एंड मैं जाऊँगा केवल थ्री स्टार्स के साथ। आप लोगों ने मूवी देखी है, अपने टेक्स्ट लिख के बताना। बाकी दस में से अगर आप लोग पूछें, मैं आई एम डी बी के साथ जाऊँगा। मूवी को आई एम डी बी पर सिक्स पॉइंट सिक्स की रेटिंग दी गई है, तो मेरी तरफ से भी वही है। आपने मूवी देखी, अपने टेक्स्ट लिख के बताना। बाकी मैं फिर कहूँगा कि जो वो दोनों मूवीज हैं वो ऑसम है, ये बस ठीक ठाक ही है, डिसअपॉइंट करके जाएगी कहीं ना कहीं अगर वो मूवीज आपने देखी हुई हैं तो। सो ये है अपने टेक्स्ट जरूर लिख के बताना। बाकी लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करना चैनल को, वीडियो को। And this is NiteshAnand signing off, thank you.